नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur ने जो है आज अभी जो है दो नई नोटिफिकेशन जो है जारी की हैं। तो कौन सी नई नोटिफिकेशन जारी की हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। पहली नोटिफिकेशन जो है आपकी देख सकते हैं आप, Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur द्वारा जो है आज जारी की गई है। वो है पोस्ट कोड 814 के लिए notification, notice for information of the candidate for the post of language teacher. Post code 814 के लिए जो है नोटिस जारी किया गया है कि इसका जो है एग्ज़ाम होने वाला है कमीशन बीस बारह दो हज़ार बाईस दो हज़ार बीस को मॉर्निंग सेशन में जो है इसका जो है एग्ज़ाम होने वाला है। तो इसका eligibility criteria as per R and P rules के तहत यहाँ बताया गया है कि आपकी मिनिमम क्वालिफि एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आर एंड पी रूल्स के मुताबिक क्या होनी चाहिए। तो B A with Hindi as in elective subject and two years diploma education by what other name noun, ठीक है। और दूसरा अगर आपके पास ये नहीं है तो B A with at least fifty percent marks with Hindi as in elective subject और one in one year bachelor in education B Ed होनी चाहिए। और अगर आपके पास ये नहीं है तो अगला ऑप्शन है आपके पास B A with at least forty five percent marks with Hindi as an elective subject and one year bachelor education B Ed in according accordance with the N C T E. अगर आपके पास ये नहीं है तो और मैं अगली जो क्वालिफिकेशन है वो है आपकी B A with at least fifty percent marks with Hindi as an elective subject and one year bachelor in education B Ed special education. और मैं नेक्स्ट जो एजुकेशन है आपकी कि Prabhakar honours in Hindi with fifty percent marks followed by B A examination English and one additional subject with fifty percent marks from a recognise university and one year bachelor in education B Ed. और मैं नेक्स्ट आता है आपका M A Hindi with at least fifty percent marks from a recognise university and one year bachelor in education B Ed जो है। तो इनमें से कोई एक क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका कि आपका जो है लैंग्वेज टीचर का जो है एच पी बोर्ड के द्वारा जो टेट लिया जाता है वो क्वालिफाई होना चाहिए। तो एज जो है आपकी एक एक दो हज़ार बीस तक जो है अठारह से पैंतालीस ईयर्स के बीच जो है होनी चाहिए। तो इस पूरी नोटिफिकेशन को आप रीड कर सकते हैं, आपको HPSSC की वेबसाइट पर ये नोटिफिकेशन मिल जाएगी। नेक्स्ट नोटिफिकेशन है आपकी पोस्ट कोड 815 की जो है वो रोल नंबर लिस्ट जो है जारी की गई है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की। तो इसका एग्ज़ाम जो है वो इवनिंग सेशन में सताईस बारह दो हज़ार बीस को जो है होना है दो से चार बजे। तो रिपोर्टिंग टाइम आपका एक बजे रहेगा। यहाँ से आप लिस्ट चेक कर सकता है। तो पचहत्तर सौ से अधिक कैंडिडेट जो है ये एग्ज़ाम जो है देने वाले हैं। एडमिट कार्ड जो है इसके जारी दिए गए, किए गए हैं। तो दोस्तों ये थी आज की HPSSC Hamirpur की अभी तक की दो नई नोटिफिकेशन। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।